शर्ट का एप्लीकेशन 37, एप्लीकेशन 37 देखिएगा, एक समझा देंगे, उम्मीद है कि इसी तरीका से अंदर का भी वैसी बनेगा। सिंपल है, नॉर्मल है, अगर समझ गए तो बहुत अच्छा, ना समझे तो भी अच्छी बात है। कहने का मतलब यहाँ पे, कहने का मतलब ये है कि एप्लीकेशन 37 जो है, बोला इफ, आज जरा देखना है तो थोड़ा देख सकते हैं, शर्ट में अगर प्रॉब्लम है तो, नहीं तो फिर करिए। If x का वैल्यू दे दिया इतना एंड y का वैल्यू दे दिया इतना, बोला x का वैल्यू इतना y का वैल्यू इतना, तो हम लोग को वैल्यू तो दे दिया है, इसमें चार क्वेश्चन दिया। सब बच्चा परेशान है कि चार एक साथ कैसे करेंगे सर, एग्जाम में आता है तीन मार्क्स का, लेकिन कैसे करेंगे। तो याद रखिएगा चार पीस एग्जाम में नहीं पूछेगा, इसमें से कोई एक क्वेश्चन इसके साथ ज्वाइन कर देगा। X का वैल्यू देके y का वैल्यू देके, या तो ये पूछ लेगा या ये पूछ लेगा या ये पूछ लेगा या ये पूछ लेगा, हो गया। फिलहाल हम पूरा बना दे रहे यहाँ पे, समझ लीजिएगा। देखिए एक नंबर है, बोला है प्रूफ करिए इतना बराबर इतना। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा बाबू लोग कि ये चीज जब दिया रहेगा x का वैल्यू y का वैल्यू, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे पता है, x प्लस वाई निकालेंगे। X प्लस वाई का मतलब ये दोनों को जोड़ के जो आएगा वो निकालेंगे। फिर क्या निकालेंगे, x माइनस वाई निकालेंगे। क्वेश्चन में नहीं बोलेगा, आपको अपने से निकालना होगा। अपने से इसलिए निकालना होगा क्योंकि आगे जाकर लगेगा। फिर उसके बाद एक्स वाई निकालेंगे। मतलब ये तीन चीज हर हाल में निकालना होगा अगर आपको एक्स और वाई का वैल्यू इस तरह से दिया रहेगा एग्जाम में। तो एग्जाम में एक्स और वाई का वैल्यू दिया रहेगा तो आपको ये तीन चीज निकालना होगा। देखिए हम भी निकाल रहे हैं आपके आंख के सामने में। क्वेश्चन नंबर देखिएगा, पेज नंबर है आपका 159, शड का एप्लीकेशन 37। अतुफ आप कॉल नहीं ना। देखिए तो कहने का मतलब है QUADRATIC SURD का fifty one fifty nine application thirty, तो कहने का मतलब है कि एप्लीकेशन 37 मतलब if x is equal to इतना वाई, तो कहने का मतलब है कि एक नंबर प्रूफ करेंगे सो that इतना बराबर इतना, इसको प्रूफ करेंगे, इसका प्रूफ निकालना, इसका वैल्यू निकालना है और इसका जो है वैल्यू निकालना है और इसका भी वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले बच्चों लोग ध्यान दीजिएगा, हम लोग कैमरामैन थोड़ा नीचे आइए। हम लोग का कहने का मतलब है कि हम लोग सबसे पहले क्या निकालेंगे, जो बताए हैं निकलिएगा एट फर्स्ट सबसे पहले क्या करेंगे, लेट करेंगे, let us क्या करेंगे, कैलकुलेट वैल्यू ऑफ क्या, x plus y comma x minus y comma x y, ये तीनों चीज निकालेंगे, ठीक है। यहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बनाना, हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं बनाना। तो कहने का मतलब है कि ये देखिए, at first let us calculate value of x plus y, x minus y और एक्स वाई। तो पहले ये वाला निकाल रहे हैं, ये तीनों निकालना जरूरी है, इसका काम लगेगा। देखिए ये निकालने से क्या होता है, आसान हो जाता है। एक्स प्लस वाई है तो एक्स का वैल्यू क्या है, हम लोग के क्वेश्चन में दिया हुआ है, यहाँ, यहाँ देखिए करने लगेगा इसमें। तो कहने का मतलब एक्स का वैल्यू हो गया रूट थ्री, यानी कि रूट एक्स का value root three plus one by root three minus one plus क्या देंगे, वाई का वैल्यू लिखेंगे। वाई का वैल्यू क्या है, यहाँ देखिए वाई का वैल्यू यहाँ है, ये चीज को यहाँ लिखेंगे, क्या दे लिखेंगे, root three minus one by root three plus one. ये लिखने के बाद हम लोग क्या लेंगे, ऐसे के लेंगे एलसीएम। क्या लेंगे, एलसीएम। बाबू लोग ये कहने का मतलब बाबू लोग एलसीएम लेंगे, इसको और इसको यहाँ लिखेंगे। ए देखिए ये लिखे ए, ये लिखे माइनस वन, फिर ये वाला लिखे ये रूट थ्री प्लस वन। यहाँ देखिए इससे ये कटा ना तो क्या बचेगा, ये दोनों बचेगा। गौर से समझिए, ये दोनों कट गया तो ये दोनों बचा, ये दोनों यहाँ पे छाप देंगे, लिखेंगे root three plus one into root three plus one, ये लिख दिए, ठीक है। ये वाला प्लस देंगे, यहाँ से ये वाला हिस्सा कटेगा, ये वाला हिस्सा हम उंगली से छुपा दिए, ये कट गया तो क्या बचा, ये दोनों बचा। तो जब ये दोनों बचा तो ये दोनों यहाँ पे लिखिएगा। तो कहने का मतलब है कि ये लिख दिए, ठीक है। देखिए ध्यान से देखिएगा, कहने का मतलब है कि बाबू लोग ध्यान से देखिएगा, इस चीज को हम लोग देखिए A minus B A plus B किसी का फॉर्मूला है तो आप बोलिए क्या बोलिएगा, A minus B A square minus B square का। तो हम लोग रूट थ्री का स्क्वायर लिख देंगे और माइनस वन का स्क्वायर लिख देंगे। तो कहने का मतलब है ये दो बार लिखा हुआ हम लोग इसको एक बार लिख देंगे, ये रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर, एक बार यहाँ है एक बार यहाँ, हम लोग क्या किए दो बार, एक जैसा था तो एक बार लिख दिए, कोई प्रॉब्लम है। तो कहने का मतलब ये है कि ये वाला प्लस यहाँ देंगे, फिर इसको भी देखिए यहाँ पे ये A minus B A minus B दो बार लिखा और डायरेक्ट लिख देंगे टू टाइम, ये स्क्वायर दे दिए, ठीक है। अब ये जो है इसको फार्मूला में ब्रेक करेंगे, ये देखिए ये वाला जो है फार्मूला में ब्रेक करेंगे, तो फार्मूला में क्या होगा, ब्रेक गौर से देखिएगा, थोड़ा सा लिजरिया लेकिन एकदम सिंपल है।
A square plus two A B plus B square, यानी कि आप बोल सकते हैं कि रूट थ्री का whole square plus two into root three into one plus one का स्क्वायर, ये प्लस देंगे, यहाँ भी ओपन करेंगे, इसको क्या करेंगे, ये ए है ये बी है, तो ए स्क्वायर, ए स्क्वायर में लिखेंगे root three minus two into root three into one plus one का स्क्वायर, नीचे क्या हो जाएगा, इससे ये कट जाएगा तो यहाँ रूट थ्री होगा, यहाँ वन का स्क्वायर वन ही होगा। मतलब कहने का मतलब है बाबू लोग इसको इससे काट देंगे, इसको इससे काट देंगे, तो आप बोल सकते हैं, क्या बोलिएगा, मतलब है कि यहाँ से क्या बचेगा, ये जो कटेगा ये थ्री बचेगा क्योंकि रूट स्क्वायर कट गया, प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो two root three plus one का स्क्वायर वन ही बचेगा, प्लस इससे रूट थ्री से टूटा है तो ये थ्री बचेगा, माइनस फिर लिखेंगे two root three plus one का स्क्वायर वन, नीचे क्या हो जाएगा, क्या होगा, थ्री माइनस वन है, ठीक है। मतलब है कि देखिए थोड़ा सा बना रहे समझ के करिएगा ताकि एग्जाम में गलती ना हो। ई टू रूट थ्री, ये टू रूट थ्री, ये two root three plus minus cut जाएगा, तीन और तीन को जोड़िएगा तो कितना होगा, छः होगा, और ये छः हुआ और वन और वन को जोड़िएगा तो कितना होगा, टू होगा, और तीन में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, दो होगा, छः दो कितना होगा, छः दो कितना होगा, आठ होगा, नीचे टू होगा, दो एक कम दो, दो चौके आठ, मतलब क्या हुआ कि x प्लस वाई कितना आया, चार आया, ये चार आया, x plus Y कितना आया, चार। सिर्फ हम लोग x plus Y निकाले, अब इसी तरीके से x minus Y निकालेंगे। कहने का मतलब है x minus Y वैसे करेंगे जैसे था, हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन पहले कॉपी करेंगे, x plus one by a root three minus one, root three plus one, root three minus one, ये माइनस देंगे, root three minus one by root three plus one, ये लिखें। आप क्या करेंगे, इसका एलसीएम लिए, सेम जैसे किए तो वैसे लेंगे, तो देखिए रूट थ्री माइनस वन और क्या हो जाएगा, रूट थ्री प्लस वन, यहाँ से ये ये कटेगा तो ये दोनों बचेगा, तो वैसे लिखिएगा root three plus one, direct कर दे रहे, ये जो है दो बार है, इसको होल स्क्वायर लिख दिए, ठीक है, सेम है, डबल लिखने से अच्छा है कि क्या कर दिए, होल स्क्वायर कर दिए, क्योंकि पहले मैं बता दिए थे। फिर उसी तरीके से ये वाला ये वाला सेम में कट गया तो ये दोनों बचा ना, तो ये दोनों का डायरेक्ट लिख दे रहे रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। आप आप बोलिएगा ना, आप आप बोलिएगा, आप बोलिएगा कि इसको ओपन कर देने के लिए, तो देखिए ये जो ओपन ए स्क्वायर है तो इसको क्या करिएगा, रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर है ना, तो इसको ए ये बी है, तो A square plus B square formula का है, तो ये होगा A square plus B square का फॉर्मूला हो गया रूट थ्री का whole square plus two.
Into root three into one plus one का स्क्वायर, ये ब्रैकेट क्लोज। ये माइनस देंगे बीच में, यहाँ पे ऐसे करेंगे, ये फिर इसको ब्रेक करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट थ्री का whole square minus two into root three into one plus one का स्क्वायर। उसके बाद ऐसे करेंगे, ये नीचे a minus b a plus b है तो हम लोग क्या करेंगे, रूट थ्री का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। अब कहने का मतलब है, याद रखिएगा, ई रूट थ्री से ये कटा स्क्वायर, स्क्वायर से रूट थ्री कटा और यहाँ पे ये वाला कटा, तो कहने का मतलब ये है कि ये हो गया यहाँ पे थ्री प्लस इसको इससे मल्टीप्लाई किए तो two root three plus one, one तो मल्टीप्लाई होगा तो वही होगा, ये वन ब्रैकेट ऐसे किए, बीच में माइनस दिए, यहाँ से क्या बचा three minus two root three plus one by नीचे क्या हो जाएगा, इससे ये कटेगा तो यहाँ पे क्या बचेगा थ्री, वन का स्क्वायर क्या होता है वन ही। आप ब्रैकेट ओपन करेंगे तो गौर से देखिएगा, यहाँ पे देखिए ब्रैकेट ओपन करिएगा तो ब्रैकेट ओपन करिएगा तो कहने का मतलब ये क्या हो जाएगा three plus two root three plus one minus ये minus three minus minus plus two root three minus plus minus one by नीचे तीन में से एक जाएगा कितना बचेगा दो बचेगा। कहने का मतलब ये है कि ई तीन प्लस में ई तीन माइनस में ई कट गया, ई माइनस में वन ई प्लस में वन ये भी कट गया। तो याद रखिएगा ई दोनों को ऐड करेंगे तो दो ही और दो ही कितना होगा चार रूट थ्री और नीचे क्या होगा टू, तो कहने का होता है दो एकम दो, दो दूनी चार, मतलब क्या हो गया two root three. X minus y कितना निकला टू रूट थ्री, ये आ गया दूसरा वाला। हम लोग सिर्फ निकाल रहे हैं, थोड़ा सा सम बड़ा है लेकिन ध्यान से देखिएगा, बेसिक समझिएगा, जरूरी है समझना। कहेंगे बाबू लोग हम लोग x और y निकालेंगे। अब जो x और y निकालेंगे तो देखिए x का वैल्यू x और y है तो x y में क्या होता है नॉर्मल है। X का वैल्यू हो गया root three plus one by root three minus one into देंगे, y का value root three minus one by क्या होगा रूट थ्री प्लस वन। हम लोग को ये लाना है तो इसको देखिए ये ब्रैकेट रखेंगे, ये ब्रैकेट रखे, ये ब्रैकेट रखे, ये ब्रैकेट रखे, एक ही बार में कट गया, इसको ये काट दिया, इससे ये काट दिया, बचा क्या वन। एक्स वाई कितना आया वन है, एक्स वाई कितना आया वन आया। अब कहने का मतलब है अब खेला यहाँ पर से स्टार्ट होगा। अब ए नंबर में पुट करेंगे, क्वेश्चन नंबर ए लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर ए में क्या था, question number A, question number A में देखिएगा let us show that the x square plus y square by x square minus y square equal to इतना, तो इसको हम लोग प्रूफ करेंगे, इसका ये लाएंगे, तो ये देखिए इसको सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, हम लोग क्वेश्चन लिखे हैं x square plus y square by X square minus Y square ये लिखे। हसतुल्ला हम क्या बोले रहे हैं कि हसतुल्ला को पता है sir A square plus B square का फॉर्मूला क्या है, तो हसतुल्ला बोलेगा एक्स प्लस वाई का whole square, x plus Y का होल स्क्वायर माइनस, अरे बोलो ना, हाँ two x y, two x y, नीचे क्या होगा x square minus Y square का फॉर्मूला क्या है, एक्स प्लस वाई इंटू क्या होगा एक्स माइनस वाई। ये जो है ना वैल्यू पुट करेगा आंसर आएगा। तो कहने का मतलब है कि देखिए कितना इजी है, एक्स प्लस वाई का वैल्यू अभी निकाले थे, भूख भाग के जी झमेला करके एक्स प्लस वाई का निकाले थे, तो ये जो निकाले जो एक्स प्लस वाई, तो इतना जो बके हैं कि एक्स प्लस वाई का वैल्यू क्या होगा, तो ये होगा एक्स प्लस वाई का वैल्यू चार होगा। ये जो चार लिखे यहाँ पे स्क्वायर लिखे, ये माइनस लिखे, टू लिखे, इंटू एक्स वाई का वैल्यू भी काट कूट के निकाल लेते हैं तो वन आया था, नीचे पुट करिएगा एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना, तो एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना four into x minus Y का वैल्यू कितना, तो टू रूट थ्री। तो कहने का मतलब देखिए कितना आसान है, एक बार वैल्यू निकाल लिए फिर दिलकश यूं यूं बनाएगी। तो ये जो चार का स्क्वायर है, चार का स्क्वायर कितना होगा बोलिए तो सोलह माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा टू, नीचे चार वैसे ही रहेगा, ये चार को टू से मल्टीप्लाई कर ही दीजिए तो फोर टू जा कितना होगा, फोर टू जा कितना होगा एट होगा। तो कहने का मतलब है कि इसको फोर टू जा एट रूट थ्री लिखिए। अब यहाँ पे देखिएगा सोलह में से दो जाएगा कितना बचेगा, तो सोलह में से दो जाएगा तो फोर्टीन बचेगा, नीचे एट होगा, रूट थ्री होगा। तो अभी हसतुल्ला का बोले रहा सर दो से कट रहा काट दीजिए, तो देखिए दो से काटे दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह। तो हसतुल्ला क्या बोलेगा ये तो आ गया सर, प्रूफ हो गया, ये ये क्या हो गया प्रूफ हो गया, सात बटा रूट थ्री, सात बटा रूट थ्री, नीचे क्या हो गया ये हो गया आपका, कहने का मतलब है बाबू ऊपर में सेवन हो गया, ये हो गया सेवन, ऊपर में क्या हो गया ऊपर में सेवन हो गया और नीचे क्या हो गया ये फोर रूट थ्री है। आप बचपन से सीखते हैं, क्या सीखते हैं रेशनलाइज करेंगे, क्या करेंगे रेशनलाइज करेंगे। तो ये जो रेशनलाइज कर रहे हैं तो याद रखिएगा ये रेशनलाइज करेंगे इंटू रूट थ्री, नीचे रूट थ्री लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन रूट थ्री होगा और नीचे क्या होगा फोर इंटू रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा थ्री होगा। तो यानी आप बोल सकते हैं सेवन रूट थ्री बाई चार तिया कितना होगा बारह। ये आपका प्रूफ हो गया, ये क्या हो गया आपका प्रूफ हो गया। बी वाला देखिएगा, बी वाला में क्या था, वाला देखिएगा, ले कैलकुलेट the simplify value, X square minus x y plus y square by x square plus x y plus y square, इसका भी देखिएगा, ठीक है, x square minus x y plus y square by क्या होगा, x square plus x y plus y square. हम लोग क्या करेंगे, ये दोनों चीज़ को एक तरफ लिखेंगे, ये वन साइड एक्स स्क्वायर इसको पकड़ के यहाँ लाएँगे वाई स्क्वायर, इसको फेंक देंगे बीच साइड एक्स वाई, यानी ये वाला यहाँ लिखा, ये वाला यहाँ लिखा, और कुछ नहीं किए। ये x square plus y square ये वाला यहाँ लिखे प्लस एक्स वाई। आप बोल सकते हैं कि sir x square y square का फॉर्मूला याद है, हमने याद है, बोलिए। तो आप बोले एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, बोलिए माइनस टू एक्स वाई और ये वाला एक्स वाई, ये फॉर्मूला लिखे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का फॉर्मूला ये वाला, ठीक है। अब क्या है नीचे लिखेंगे, ये देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का बोलिएगा, एक्स प्लस वाई का whole square minus x y two x y और प्लस ये वाला जो है एक्स वाई। अब कहने का मतलब है कि ये x plus Y का वैल्यू जो है, तो आप इसको x plus Y का वैल्यू बैठाइएगा, x plus Y का वैल्यू चार का स्क्वायर है, ये माइनस ये x minus x y two x y minus x y को जोड़ेंगे तो थ्री एक्स वाई, और नीचे क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई का वैल्यू फोर का स्क्वायर माइनस इसको इससे घटाएँगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स वाई, मान लीजिए दो आम में से एक आम जाएगा तो टू एक्स वाई से एक एक्स वाई जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ एक्स वाई बचेगा। तो कहने का मतलब है, कहने का मतलब है कि यहाँ पे ये जो है फोर का स्क्वायर कितना होगा, सोलह होगा। फोर का स्क्वायर कितना होगा, सोलह माइनस तीन इंटू एक्स वाई का वैल्यू वन, नीचे चार का स्क्वायर सोलह माइनस एक्स वाई का वैल्यू वन, मतलब हो गया सोलह में से तीन जाएगा और सोलह में से एक जाएगा पंद्रह बचेगा, मतलब ये हो गया सोलह में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा, तेरह बाई पंद्रह, नीचे का पंद्रह, ये आपका आंसर हो गया, ये आपका आंसर हो गया। ये देखिएगा ये सी शर्ट को इतना बनाइएगा कि अच्छा कर लीजिएगा क्योंकि बहुत इजी है। सी देखिए, सी में बोला था कि let us calculate simplify value of x square by y plus y square by x, इसका वैल्यू निकालना। ये हम लोग का सी वाला है, नॉर्मली इसको एलसीएम लिए तो एक्स वाई आया और ये क्या हो गया देखिए यहाँ पे वाई वाई कटेगा तो क्या हो जाएगा एक्स पे पावर क्यूब, और यहाँ से एक्स एक्स कटेगा तो वाई को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे वाई स्क्वायर है, यहाँ पे वाई वन है तो वाई पे पावर क्यूब। तो अभी आप बोलिएगा कि sir a cube b cube का फॉर्मूला याद है, गुलनाज बोलेगा हमको तो याद है, तो हम बोले ठीक है सुनाइए, तो आप बोलिएगा एक्स प्लस वाई का whole cube minus three x y into x plus y, ये फॉर्मूला है किसका है, x cube plus y cube का फॉर्मूला है, ए प्लस बी का whole cube minus three x y plus a plus b. तो कहने का मतलब नीचे एक्स वाई है, वैल्यू पुट कर दीजिए और कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना है, सिर्फ value put, put the value.
और कहने का मतलब है कि x plus Y का वैल्यू कितना, तो वही बोलिएगा फोर, फोर पे पावर क्यूब दीजिएगा, माइनस थ्री लिखिएगा इंटू एक्स वाई का वैल्यू कितना वन, एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना फोर, नीचे क्या होगा एक्स प्लस वाई का एक्स इंटू वाई का वैल्यू कितना वन, मतलब नॉर्मली चार का क्यूब कितना, चार का क्यूब कितना चौंसठ, माइनस चार को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा चार तिया बारह, नीचे वन छुपा हुआ है वन रहेगा, लिखने की जरूरत नहीं है। तो आप बोल सकते हैं चौंसठ में से बारह जाएगा कितना बचेगा फिफ्टी टू, ये आपका आंसर हो गया। तो लास्ट का देख लीजिएगा धीरज रख के, डी नंबर आप लोग हम समझ सकते हैं, आप लोग कंटिन्यू देख रहे हैं, दिमाग खराब हो रहा होगा, लेकिन साथ साथ आपका एग्जाम में चारों में से कोई एक पूछेगा, जो भी पूछेगा तीन नंबर पॉकेट में। हाँ तो let us calculate simplify the value x cube minus y cube. देखिए कैसे निकालते हैं, मतलब है x cube minus y cube, ठीक है। एक्स क्यूब वाई क्यूब का फॉर्मूला क्या है, एक्स माइनस थ्री का whole cube plus three x y और क्या होगा एक्स माइनस वाई, ठीक है। तो एक्स माइनस वाई है, प्लस नहीं है कि फोर लिखिएगा, दिलकश बोलेगी क्या यहाँ पे फोर होगा, लेकिन फोर यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा टू रूट टू। साधिका देख रही थी गौर से, देखिए टू रूट टू का cube plus three into x y का वैल्यू कितना वन, एक्स माइनस वाई क्या होगा टू रूट थ्री। तो वो याद रखिएगा इस चीज़ को जो है ये जो है ना ये ये क्या हो गया टू पे भी पावर क्यूब है और रूट थ्री पे भी पावर क्यूब है, और तीन को वन से करेंगे तो थ्री होगा, और ये टू रूट थ्री आया। तो कहने का मतलब टू का क्यूब कितना होगा आठ, ठीक है। और इसको जो क्यूब जो है तो इसको कितना बार लिखेगा थ्री टाइम लिखेगा। तो देखिए हम क्या बता रहे हैं, हम बता रहे हैं कि इसको आप ऐसे लिखिएगा root three into root three into root three plus three bracket two root three. हम जो बता रहे हैं ध्यान से समझिएगा, ये हुआ कि एट लिखेंगे, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा थ्री, और ये तो किसी से नहीं मल्टीप्लाई होगा तो ये थ्री रहेगा, और ये थ्री थ्री टू जा सिक्स, तो आप इसको लिख सकते हैं डायरेक्ट सिक्स रूट थ्री। तो यहाँ देखिएगा आठ थ्री के कितना होगा ट्वेंटी फोर रूट थ्री और प्लस सिक्स रूट थ्री। तो आप बोल सकते हैं कि इसको और इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा तीस, चौबीस और छः जोड़ेंगे, ये दोनों को ऐड करेंगे तो कितना होगा तीस, और रूट थ्री साथ में लिख देंगे। ये आपका आंसर है, ये आपका क्या रहा आंसर। चारों सम को अच्छे से बनाइएगा, समझ कर बनाइएगा। अगर ये बना लिए एप्लीकेशन का तो अंदर वाला सम आप लोग से ऐसे ही बन जाएगा, लेकिन याद रखिएगा एग्जाम में कोई एक ही पार्ट पूछेगा, चारों एक साथ नहीं पूछेगा। तीन मार्क्स में इतना लॉन्ग नहीं पूछता, कोई एक ही बनेगा। तो आपको तीन पीस बनाना होगा, x minus y, x plus y और एक्स वाई बनाना ही होगा।
हाँ।
कांग्रेस और मुस्लिम लीग।
टू एक्स ओ अच्छा। इसमें से टू कॉमन ले इसमें टू वन से टू होता है टू फाइव से टेन होता है। तो फिफ्टीन एक्स टू एट फोर से एट होता है ठीक है?
वो एक्स वन है।
कितना घुमाया हुआ।
कहाँ हुआ है?
अब एकदम समझाए तब जाके समझ।
अच्छा क्वेश्चन जाके समझा।